नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं? उम्मीद करता हूं बिल्कुल शानदार होंगे, जबरदस्त होंगे। जैसा कि बिहार सब इंस्पेक्टर के लिए जो टेस्ट सीरीज मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूं सब्जेक्ट वाइज, उसमें भी टॉपिक वाइज है ना। मैंने आप लोगों को पॉलिटी शुरू करा है। पॉलिटी में हमने संविधान सभा शुरू किया है, क्योंकि देखिए संविधान का निर्माण हुआ ही है संविधान सभा के द्वारा। और संविधान सभा कैसे बना, क्या बना, इसके संदर्भ में एक वीडियो हमने देखा है जिसमें 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को हमने देखा था और चीजों को भी समझा था। आज हम लोग 20 के बाद 21 से जो प्रश्न है वो शुरू करेंगे, क्योंकि देखिए प्रश्न तो बनेगा ही, प्रश्न तो आपसे पूछा ही जाएगा। आप पढ़िए या ना पढ़िए, अगर पढ़ेंगे तो एग्जाम में अच्छा करेंगे, ना पढ़ेंगे तो फिर वहां बैठ करके और झांकिएगा बैठ करके, कोई उपाय भी नहीं है, है ना। तो 20 प्रश्नों तक हमने देखा था, आज हम लोग 21वें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एक चीज मैं और बता दूं, अगर वीडियो बढ़िया लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। आप लोगों से यही मैं दक्षिणा के रूप में लूंगा, एक लाइक, है ना, और कुछ नहीं चाहिए। तो चलिए देखिए 21वां क्वेश्चन कह रहा है, डोमिनियन विधानमंडल के रूप में संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? डोमिनियन विधानमंडल के रूप में, विधानमंडल के रूप में आपको पता है ना कि जो संविधान सभा थी अपनी, यह दो कार्य कर रही थी। एक संविधान का निर्माण भी कर रही थी और दूसरा काम जो था वह संसद के रूप में भी ये कार्य कर रही थी। दोनों काम ये कर रही थी। तो कह रहा है कि विधानमंडल के रूप में काम करना ये कब शुरू किया? ऑप्शन है आपके सामने, देखिए ऑप्शन है जुलाई 1946, अक्टूबर 1946, दिसंबर 1946 या 17 नवंबर 1947। चार ऑप्शन है। बिल्कुल एग्जाम में ऐसे ही प्रश्न पूछेगा, चार ऑप्शन देगा, अब आपको लगेगा कि कौन सही है कौन गलत है। तो इसका जो राइट आंसर है ना दोस्तों, वह हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 1 का डी, है ना, पहले का डी हो जाएगा, 17 नवंबर 1947। 17 नवंबर 1947 को डोमिनियन विधानमंडल के रूप में कार्य करना प्रारंभ किया था। एक चीज मैं और बता दूं, जितने भी क्वेश्चन सही हैं तो आप लोग कमेंट करिएगा कि आपने इस 20 क्वेश्चन 25 क्वेश्चन में आपका कितना सही हुआ है, है ना। ये कमेंट कर दिया कि आपका कितना सही हुआ है, क्या आपको ये चीजें पहले से जानकारी थी या नहीं। चलिए 22वां सवाल, भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रध्वज को कब अपनाया? राष्ट्रध्वज जो हम लोग फहराते हैं राष्ट्रध्वज, उसको कब अपनाया? ऑप्शन है 24 जनवरी 1950 और ऑप्शन है दूसरा ऑप्शन जो है वह है 22 जून 1947, तीसरा ऑप्शन है 26 जनवरी 1950 और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। बताइए राष्ट्र ध्वज को कब अपनाया गया है? कितने लोगों को लग रहा है 24 जनवरी 1950? कमेंट कर दीजिए। कितने लोगों को लग रहा है 22 जून 1947? कमेंट कर दीजिए। और कितनों को लग रहा है कि 26 जनवरी 1950 को राष्ट्रध्वज अपनाया गया? कमेंट कर दीजिए। लेकिन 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 जो सही आंसर है वह हो जाएगा 22 जुलाई 1947। 22 जुलाई 1947। अब आप कहेंगे कि ये तो ऑप्शन में ही नहीं है, तो ऑप्शन में इनमें से कोई नहीं है तो, है ना, तो दूसरा का भी जो हो जाएगा वह ऑप्शन क्या हो जाएगा भैया? दूसरा का भी ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं कैवे सवाल की ओर, 23वें की ओर। चलिए 23वां सवाल क्या कह रहा है देखते हैं। संविधान बनने में कुल कितना समय लगा था? संविधान बनने में कुल कितना समय लगा था? ऑप्शन देखिए, 24 जनवरी 1950 और सॉरी पिछले वाले का ही ऑप्शन मैं पढ़ रहा हूं। इसमें देखिए आगे आ गया क्वेश्चन बदल गया, क्वेश्चन तो बदल गया है। तीसरा नंबर, 23वां नंबर सवाल है ना, यहां पर मैं 23वां कर देता हूं। ठीक, 23वां सवाल कह रहा है संविधान बनने में कुल कितना समय लगा था? 11 वर्ष 2 माह 18 दिन ऑप्शन नंबर ए में है। ऑप्शन नंबर बी में है 18 वर्ष 2 माह 11 दिन। ऑप्शन नंबर सी में है 2 वर्ष 11 माह 18 दिन। ऑप्शन नंबर डी में है 2 वर्ष 18 माह 11 दिन। देखिए इसको अगर गौर से पढ़ेंगे तो कुछ क्वेश्चन को आप ऐसे ही छांट सकते हैं। ऑप्शन नंबर जो डी है वह क्या कह रहा है कि 2 वर्ष 18 माह 11 दिन है ना, 11 दिन। ये बताइए 18 माह होगा तो 1.5 साल होगा, तो यहां लिखा जा सकता था 3 वर्ष 6 माह है ना 11 दिन। तो ये तो आपको ऐसे ही लग गया कि ये गलत है, डी तो होगा नहीं। अब आपके पास क्या बच गया है? अब आपके पास जो बच गया है वो बच गया है 3 ऑप्शन है ना। अब आपको ये पता ही है कि लगभग 2 वर्ष का समय 3 वर्ष का समय लगा था, है ना। तो 2 वर्ष 11 माह 18 दिन, 3 वर्ष का लगभग समय लगा था, 12 दिन कम। तो जो ऑप्शन हो जाएगा वह कौन सा ऑप्शन सही होने वाला है? तो वह जो ऑप्शन है वह ऑप्शन नंबर सी सही होने।
अब आते हैं हम लोग प्रश्न संख्या 24 की ओर। 24 प्रश्न क्या कह रहा है देख लेते हैं हम लोग। प्रश्न संख्या 24 क्या कह रहा है, चलिए, संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी? अंतिम बैठक, पिछले वीडियो में हमने पहली बैठक के बारे में जाना। अच्छा, कमेंट करिए कि क्या आपको याद है पिछले वीडियो में आपने पढ़ा है कि संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी। आज हम लोग पढ़ेंगे कि संविधान सभा की अंतिम बैठक कब हुई थी। जान लीजिए इसको कि अंतिम बैठक कब हुई थी। ऑप्शन देखिए, पहला ऑप्शन है 26 जनवरी 1950, दूसरा ऑप्शन है 24 जनवरी 1950, तीसरा ऑप्शन है 26 नवंबर 1950 और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं, है ना। तो कमेंट करिए 24 का क्या होने वाला है आंसर। अगर आता है तो कमेंट करिए, नहीं आता है तो वेट करिए, है ना। तो अंतिम जो बैठक हुई थी ना 1950, यानी कि option number B, option number B जो हो जाएगा वह इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। 24 जनवरी 1950 को इसकी अंतिम बैठक हुई थी। 26 जनवरी को भी एक बैठक हुई थी, बट वो अंतरिम संसद के रूप में हुई थी, है ना। वो अंतरिम संसद के रूप में हुई थी, ना कि संविधान सभा के रूप में। इस बात का आपको ध्यान रखना है, वह अंतरिम संसद के रूप में हुई थी। संविधान सभा की जो अंतिम बैठक हो रही है वह हो रही है 24 जनवरी 1950। और पहली बैठक कब हो रही है जरा कमेंट कर दीजिएगा। चलिए 25वां नंबर सवाल, नीचे दिए गए कथनों को सुमेलित करना है। नीचे दिए गए कथनों को सुमेलित करना है। एक तरफ है संघ शक्ति समिति और संघीय संविधान समिति और प्रांतीय संविधान समिति और प्रारूप समिति, इनको सही करना है, है ना, कि कौन इसका सही होगा। तो देखिए ये बहुत ही इजी है, बहुत ही इजी है, इसको कैसे छांट सकते हैं। प्रारूप समिति तो भीमराव अंबेडकर जानते ही हैं आप, तो जो डी होगा, डी में 4 हो जाएगा, ठीक। उसके बाद प्रांतीय संविधान समिति, प्रांतों के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल थे ही, तो सी में क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, डी में 4, सी में 1। संघ शक्ति समिति और संघीय संविधान समिति दोनों में जो है वह जवाहरलाल नेहरू हैं, तो ए और बी में या तो ये 4 है, 4 है, ठीक ना, ये 4 है, ये 2 कर लीजिए, ये 3 कर लीजिए, कुछ भी कर सकते हैं, या 3 भी, या 3 2 भी कर सकते हैं, या 2 भी 3 कर सकते हैं, है ना। तो जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा भैया, तो जो राइट आंसर हो जाएगा वह आपका हो जाएगा ऑप्शन हाँ चलिए, तो जो राइट आंसर हो जाएगा वह देखिए डी में 4, सी में 1, ए में 2, ए में बी में 3, या ए में 3 बी में 2, ऐसे करके आप कर लीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं हम लोग। तो इसका आपने देख लिया ना, इसका यहां पर आपने देख लिया। 26 का देखते हैं। 26 का देखिए क्या कहता है, नीचे दिए गए कथनों को सुमेलित करिए। नीचे दिए गए कथनों को सुमेलित करना है, है ना। क्या सुमेलित करना है भाई, देखते हैं। मौलिक अधिकार उपसमिति, अल्पसंख्यक उपसमिति, संचालन समिति, प्रक्रिया नियम समिति। अब देखिए मौलिक अधिकार उपसमिति और अल्पसंख्यक उपसमिति, तो अल्पसंख्यक उपसमिति जो है वह HC Mukherjee हैं, मौलिक अधिकार उपसमिति जो है वो JB Kripalani है, और संचालन समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है, प्रक्रिया नियम समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है। तो ये बिल्कुल सीक्वेंस इसका सही है, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। तो 26 का जो सीक्वेंस है वह A B C D बिल्कुल राइट है। चलें 27 की ओर आगे चलते हैं हम लोग। प्रश्न संख्या 27 को हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है। चलिए 27 नंबर प्रश्न आ गया, क्या कह रहा है देखते हैं। प्रश्न भी यहां से उड़ उड़ जा रहा है ना। प्रारूप समिति का गठन कब हुआ था? प्रारूप समिति का गठन कब हुआ था? ऑप्शन नंबर ए है 15 अगस्त 1947, ऑप्शन नंबर बी है 29 अगस्त 1947, ऑप्शन नंबर सी है दिसंबर 1946 और ऑप्शन नंबर डी है अक्टूबर 1946, है ना। पहले ये जान लीजिए कि प्रारूप समिति का जो गठन हुआ था वह 29 अगस्त 1947 को हुआ था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा, है ना। एक चीज ध्यान दीजिए, प्रारूप समिति का गठन किसने किया था यह भी पूछता है, किसने किया था? तो डॉक्टर BR Ambedkar, ठीक ना, अंबेडकर, भीमराव अंबेडकर ने किया था। तो ये भी आपको याद रखना है। और कब ईस्वी पूछे तो 29 अगस्त 1947 इसकी तारीख हो जाएगी। चलिए 28 नंबर सवाल, कमेंट करिएगा कि कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं, है ना। ऐसे नहीं काम चलेगा, क्योंकि भैया अगर नौकरी लेना है तो मेहनत तो करना पड़ेगा, बिना मेहनत के तो दाल भात नहीं बनेगा आपका, चोखा नहीं बनेगा। तो जब दाल भात बनाने में मेहनत लगता है तो यहाँ तो आप स्टार लगा देने जा रहे हैं कंधे पर। चलिए, प्रारूप समिति में निम्न में से कौन शामिल नहीं थे? अब बहुत बढ़िया प्रश्न है, इसको डिटेल में कराएंगे हम। प्रारूप समिति में निम्न में से कौन शामिल नहीं थे? ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद, भीमराव अंबेडकर, गोपाला स्वामी अयंगर, KM Munshi. एक चीज मैं और भी बता दूं, कि यह जो प्रश्न है ना, ये Bihar Daroga में पूछा भी गया है, ये Bihar Daroga 1717 में पूछा भी गया है यह प्रश्न कि कौन शामिल नहीं थे, ठीक ना। ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद, भीमराव अंबेडकर, गोपाला स्वामी अयंगर और के.एम. मुंशी। तो जो नहीं शामिल थे वह थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अब बहुत सारे बच्चे को लगा कि हाँ राजेंद्र प्रसाद तो है ही थे, गलती बता रहे हैं। तो देखिए इस प्रारूप समिति में 7 सदस्य थे। कितने थे? 7। कौन कौन थे? देखिए भीमराव अंबेडकर तो थे ही, <clears throat> Bhimrao Ambedkar तो थे ही, ठीक। दूसरा नंबर पर जो ऑप्शन में है गोपाला स्वामी अयंगर, गोपाला स्वामी भी थे, गोपाला स्वामी भी थे, ठीक ना। कृष्णा स्वामी एक थे, कृष्णा स्वामी अय्यर, कृष्णा स्वामी अय्यर थे। के.एम. मुंशी आपको ऑप्शन में है ही, के.एम. मुंशी है ही। देखिए 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, 4 हो गया। टी.टी. कृष्णामाचारी थे, 7 लोग थे। टी.टी. कृष्णामाचारी थे, ठीक। भीमराव अंबेडकर, गोपाला स्वामी, कृष्णा स्वामी, के.एम. मुंशी, टी.टी. कृष्णामाचारी। इसके बाद जो छठवें हैं वह है मोहम्मद सादुल्लाह, मोहम्मद सादुल्लाह है। और जो सातवें हैं वह माधव राव हैं, एनवी माधव राव इनका शायद पूरा नाम है, ध्यान रखिएगा, एनवी माधव राव। देखिए ध्यान दीजिए, 7 हैं, अंबेडकर जी हैं, गोपाला स्वामी अयंगर हैं, ये अयंगर है, कृष्णा स्वामी अय्यर हैं, के.एम. मुंशी हैं, है ना, और टी.टी. कृष्णामाचारी हैं, मोहम्मद सादुल्लाह है और एनवी माधव राव हैं, है ना, माधव राव। तो ये 7 लोग ही हैं। बाकी ऑप्शन में क्या है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तो राजेंद्र प्रसाद नहीं है, यानी कि कौन सा भैया, राजेंद्र प्रसाद नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका हो जाएगा कि नहीं है, है ना, मैंने लिख भी दिया है। चलिए 29 नंबर सवाल आते हैं। देखिए सब कुछ इसको नोट कर लीजिए, ये पूछता है बच्चों।
चलिए आगे चलते हैं हम लोग 29 नंबर सवाल की ओर। प्रारूप समिति ने प्रारूप तैयार करने में कुल कितने बैठक करी थी, है ना। प्रारूप समिति ने प्रारूप को तैयार करने में कुल कितनी बैठक करी, प्रारूप समिति ने कुल कितनी बैठक करी है प्रारूप को तैयार करने में, ये आपको पूछा जा रहा है। देखिए ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, है ना, ऑप्शन दिख रहा होगा 141, 121, 169 और 171। तो देखिए प्रारूप समिति ने कुल बैठक तो 141, 141 की, लेकिन पूछे कि कितना समय लिया, तो लगभग 6 माह, 6 माह से भी कम लिया है, है ना, 6 माह से कम, याद रखिएगा। सोचिए 6 माह में 180 दिन और 141 इन्होंने बैठक करी, कितनी, तो लगभग लगभग इन्होंने प्रतिदिन बैठक किया है, है ना, क्योंकि बीच में संडे वनडे भी रह रहा होगा तो थोड़ा मान के चलिए एक आध दिन रेस्ट, बाकी तो लगभग इन्होंने काम किया ही किया है। तो जो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा वह सही हो जाएगा। प्रारूप समिति ने प्रारूप तैयार करने में कुल कितनी बैठक करी भैया, 141। देखिए ये सारे प्रश्न हैं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, जो आप सामान्य बुक में नहीं पाते हैं, सामान्य किताब में नहीं पाते हैं। होता क्या है, परिणाम स्वरूप आप एग्जाम में जाते हैं तो लगता है कि कुछ ऐसे प्रश्न हैं जो शायद हम नहीं पढ़े हैं, कहाँ से पढ़े हैं, ना। तो ये ऐसे सारे प्रश्न अगर आप हमसे जुड़े रहेंगे तो मैं ऐसे सारे प्रश्न आपको करा दूंगा, कहीं से कोई आपको समस्या जो है वह नहीं होगी, है ना। एक मिनट जरा सा वायर माइक का जो है वो फंस रहा था, है ना। तो चलिए देखिए कैमरा भी आपका एंगल चेंज हो रहा है। हाँ तो चले हम लोग तो आ गए। देखिए हमने ये जान लिया कि कुल 141 बैठक हुई है और समय कितना, तो लगभग 6 माह से कम का समय लगा है। आते हैं 30वें नंबर सवाल की ओर। संविधान सभा में संविधान को पहली बार कब पढ़ा गया? बहुत बढ़िया प्रश्न है। संविधान सभा में संविधान को पहली बार कब पढ़ा गया, है ना, पहली बार कब पढ़ा गया? ऑप्शन है 4 नवंबर 1948, 9 नवंबर 1948, 15 नवंबर 1948, 26 नवंबर 1949। तो देखिए ये जो प्रारूप समिति जो था ना, इसने अपना अंतिम प्रारूप जो था वह अंतिम प्रारूप इसी दिन पेश किया, 4 नवंबर 1948 को। और जब अंतिम पेश किया तो उसी दिन पहली बार उसको पढ़ा गया था, है ना। तो उसी दिन पहली बार पढ़ा गया था। और पढ़ने के बाद इस पर देखिए, अब आप कहेंगे कि सर जब 4 नवंबर को ही पढ़ दिया गया 1948 में ही, तो 26 नवंबर 1948 तक क्या कर रहे थे? तो देखिए चीजें बहुत सारी लिखी गई, प्रारूप समिति ने बहुत सारी चीजें लिख करके दी, लेकिन उसमें संशोधन बहुत ज्यादा हुआ, बहुत ज्यादा संशोधन। तो उसको संशोधित करके और जो फाइनल जो बना है वह आपका 26 नवंबर 1949 को बना है। तो लिखा तो जा ही रहा था, उसको पढ़ा गया, फिर उसमें संशोधन हुआ, बार बार संशोधन हुआ, बार बार लिखा गया, बार बार संशोधन हुआ, है ना। तो इस चीज को समझिएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका ए जो है वह राइट हो जाएगा। चलिए 31 नंबर सवाल देखते हैं क्या कह रहा है। आइए प्रश्न संख्या 31, एक मिनट, हाँ, 26 नवंबर 1950, सॉरी 1949 होगा यहाँ पर। 26 नवंबर 1949 को अपनाए गए संविधान में शामिल था। तो 26 नवंबर 1949 को जो संविधान जो हुआ लागू, उसमें क्या क्या शामिल था कह रहा है। देखिए ऑप्शन है 395 अनुच्छेद 8 अनुसूची। ऑप्शन बी में क्या कह रहा है, 395 अनुच्छेद 8 अनुसूची और प्रस्तावना। तो जी हाँ, बिल्कुल यही है, 395 अनुच्छेद है ना, 8 अनुसूची और प्रस्तावना। लेकिन यहां पर ध्यान दीजिएगा, ये पूरी चीजें लागू नहीं हुई थी। 26 नवंबर 1949 को ये पूरी चीजें लागू नहीं हुई थी, इनमें से केवल 15 अनुच्छेद ही लागू हुए थे। जो पूरा लागू हुआ था वो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। ये पूरी चीजें 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, लेकिन संविधान में तो ये सारी चीजें थी बट लागू नहीं हुई थी, ये ध्यान रखिएगा। 15 अनुच्छेदों को ही लागू किया गया था। तो ये जो 395 अनुच्छेद 8 अनुसूची और प्रस्तावना जो है, यह अगर पूरी तरह से लागू की बात करी जाए तो 26 जनवरी 1950 को हुआ है। इस बात का भी आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पर 26 नवंबर के बजाय 26 जनवरी 1950 होना चाहिए, ठीक ना। चलिए, तो जो इसका आंसर हो जाएगा 31 का बी हो जाएगा। अब आते हैं 32 नंबर पर अब आते हैं। इनमें से किसे संविधान के जनक के रूप में जाना जाता है? संविधान के जनक भीमराव अंबेडकर, बच्चे बच्चे जानते हैं, बच्चे बच्चे जानते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, 32 का ए। अब आते हैं प्रश्न संख्या 33, 33 नंबर सवाल देखते हैं क्या कह रहा है। चलिए एक मिनट जरा सा, प्रश्न ही उड़ जा रहा है, हम क्या करें।
संविधान सभा द्वारा प्रतीक के रूप में क्या बनाया गया था? प्रतीक या मुहर के रूप में क्या अपनाया गया था? ऑप्शन है हाथी, घोड़ा, शेर या बाघ। संविधान सभा का जो मुहर था, जो प्रतीक था, उसमें किसका प्रयोग किया गया था? तो आपको जानकर हैरानी होगी कि शेर का प्रतीक नहीं था, शेर का नहीं था। तो बाघ का था? तो जी हाँ, बाघ का भी नहीं था। तो क्या सर घोड़ा का था? तो जी हाँ, घोड़ा का भी नहीं था। इसका मतलब हाथी का था। ध्यान रखिएगा, हाथी को प्रतीक के रूप में अपनाया गया था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। अब चलते हैं 34 नंबर। किसे संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार या कानूनी सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया था? संवैधानिक सलाहकार या कानूनी सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल, बिहार पुलिस, बिहार दरोगा सब में पूछा गया है ये प्रश्न। कानूनी सलाहकार जो बनाया गया था वह BN Rao को बनाया गया था। तो BN Rao जो है वो ऑप्शन नंबर बी में है। देखिए BN Rao और भीमराव ऐसे दे देगा आपको ऑप्शन, दे देगा ऑप्शन भीमराव BN Rao, तो आपको लगेगा कि राव और भीमराव ही होंगे। संभवतः आपको ये लगेगा कि भीमराव जो थे वो कानून के बहुत ज्ञाता थे, तो कानूनी सलाहकार तो वही बनेंगे, तो फंस जाएंगे आप। तो इनका जो हो जाएगा वो 34 का हो जाएगा BN Rao, है ना। संविधान सभा का सचिव किसे नियुक्त किया गया था? देखिए अब जो प्रश्न आ रहा है ना, देखिए जो बच्चा शुरू में देख के चला गया, सोचा कि क्वेश्चन तो ऐसा है, तो उसको नुकसान होगा। ये जो टॉप क्लासेस क्वेश्चंस हैं ये सब बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। संविधान सभा का सचिव किसे नियुक्त किया गया था? 35 नंबर सवाल हम लोग आ गए हैं। तो संविधान सभा का सचिव ऑप्शन है BN Rao, HBR Ayyangar, HC Mukherjee, Bhimrao Ambedkar. किसे नियुक्त किया गया था भैया, किसे? तो HBR Iyengar को। किसे? HBR Iyengar को। तो ऑप्शन नंबर बी इसका भी सही हो जाएगा। HBR Iyengar को जो था वह सचिव नियुक्त किया गया था। सचिव कौन थे? HBR Iyengar. देखिए अध्यक्ष तो सब याद रखता है, लेकिन जब पूछ दे उप अध्यक्ष, जब पूछ दे सचिव, तब आपको गड़बड़ा जाता है, है ना। तो ध्यान रखिएगा। तो जो राइट आंसर है वो HBR होगा। चलिए आगे चलते हैं। किसे संविधान सभा का मुख्य प्रारूपकार, इसमें तो अधिकांश बच्चे गलत करेंगे, 90-95% बच्चे गलत करेंगे। नहीं है तो आप ट्राई करके देख लीजिए। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर 36 का आप कमेंट कर दीजिए पहले, है ना। तो संविधान सभा का प्रमुख सलाहकार जो है, सॉरी प्रारूपकार किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है Bhimrao Ambedkar, Nandlal Bose, LN Mukherjee, चलिए भीमराव अंबेडकर दो बार हो गया, तो चलिए तीन ही ऑप्शन में आप चलिए, भीमराव अंबेडकर, नंदलाल बोस, एल एन मुखर्जी, है ना। किसे मुख्य प्रारूपकार? अब कितने लोगों को लग रहा है कि नंदलाल बोस होगा? कमेंट करिए जरा, कितने लोगों को लग रहा है नंदलाल बोस? चलिए कमेंट करिए कि कितने लोगों को लग रहा है कि एल एन मुखर्जी होगा, कमेंट करिए। और कितने लोगों को लग रहा होगा कि भीमराव अंबेडकर होगा, बताइए, कमेंट करिए। तो यहां पर आपको जानकर हैरानी होगी कि मुख्य प्रारूपकार जो थे वह एल एन मुखर्जी थे। भीमराव अंबेडकर वाले भी गलत हैं और नंदलाल बोस वाले भी गलत हैं, तो जो एल एन मुखर्जी हैं वो सही हैं, है ना। 36 तक आपने देख लिया, अब चलते हैं 37 पर। 4-5 प्रश्न और हैं जो कि ऐसे ही महत्वपूर्ण हैं, कर लीजिए। संविधान सभा के प्रमुख सुलेखक के रूप में किसे जाना जाता है? बहुत ही शानदार प्रश्न, लाजवाब प्रश्न। संविधान के प्रमुख सुलेखक के रूप में किसे जाना जाता है? ऑप्शन है नंदलाल बोस, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, भीमराव अंबेडकर, HC Mukherjee. तो प्रमुख सुलेखक जो थे वह प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो है वह सही हो जाएगा। अब आते हैं हम लोग प्रश्न संख्या 38 की ओर। मूल संविधान के हिंदी संस्करण का सुलेखन किसने किया था? हिंदी संस्करण का सुलेखन किसने किया था? देखिए इसमें भी बहुत सारे बच्चे गलत होंगे। ऑप्शन है बसंत कृष्ण वैद्य, नंदलाल बोस, प्रेम बिहारी नारायण रायजादा या भीमराव अंबेडकर। हिंदी संस्करण का सुलेखन की बात करें तो हिंदी में जो संस्करण आया उसका सुलेखन जो किया है वह बसंत कृष्ण वैद्य ने किया है। अब आप कहेंगे सर नंदलाल बोस भी पढ़े हैं हम लोग, नंदलाल बोस भी है, है ना। तो नंदलाल बोस ने अलंकृत किया था उसको क्या किया था? अलंकृत किया था, सजाया था। किसने? नंदलाल बोस ने, है ना, उसको अलंकृत किया था। और हिंदी सुलेखन जो है वह किसने किया था? कृष्ण वैद्य ने, यानी कि 38 का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। कमेंट करिए कि क्या ऐसे प्रश्न आपने पढ़े थे, मजा आ रहा है कि नहीं, कमेंट करिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। एक चीज मैं और बता दूं, बहुत सारे बच्चे ये समझ रहे हैं कि ये केवल और केवल बिहार दरोगा के लिए है। तो देखिए दरोगा के लिए है, बट दरोगा के समकक्ष या दरोगा से नीचे की भी तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि क्वेश्चन तो बदल नहीं जाएगा, आंसर बदल नहीं जाएगा। दरोगा में अगर इसका नंदलाल बोस नहीं हुआ तो बिहार सिपाही में भी इसका नंदलाल बोस नहीं होगा, कृष्ण वैद्य ही होगा आंसर, आंसर नहीं बदलेगा, आंसर वही रहेगा। संविधान सभा में कुल महिलाओं की संख्या कितनी थी? देखिए कितना लाजवाब प्रश्न है।
संविधान सभा में कुल महिला की संख्या कितनी थी? ऑप्शन है 12, 13, 14 या 15। कुल महिला संविधान सभा में जो महिलाएं थी कितनी थी उनकी संख्या, है ना? तो कमेंट करिए जरा। तो कुल जो महिला थी ऑप्शन है 12, 13, 14 और 15। कितने थे? तो 15। याद रखिएगा बच्चों, 15 महिलाएं थी। कितनी थी? 15। अब आते हैं 40 नंबर प्रश्न पर। देखिए 40 नंबर क्या कह रहा है। संविधान सभा के चुनाव में मुस्लिम लीग को कितनी सीटें मिली थी? यह प्रश्न मैं कल भी करा चुका हूं कि मुस्लिम लीग को जो सीट मिली थी वह मिली थी 73। तो देखिए ऑप्शन नंबर बी जो है इसमें राइट हो जाएगा। चलिए अब आते हैं 41 नंबर प्रश्न। 41 नंबर प्रश्न क्या कह रहा है देख लेते हैं। चलिए, संविधान सभा के चुनाव 1946 में जो हुआ था संविधान सभा का चुनाव, उसमें एंग्लो इंडियन की कितने प्रतिनिधि थे? बहुत ही खतरनाक प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। दारोगा में एकदम समझ लीजिए कि पूछ देगा तो बच्चे छितरा जाएंगे, छितरा जाएंगे। जो ये आखिरी के 10 प्रश्न है ना, ये एकदम P1 category का है, P1 category का है, समझ लीजिए। तो पूछेगा। ऑप्शन है देखिए 1, 2, 3, 4। 1946 में जो चुनाव हुआ था इसमें भी एंग्लो इंडियन शामिल था। सोचिए एंग्लो इंडियन का कितना पहले से आ रहा है, तो इसमें कितने थे? 1, 2, 3 या 4। कमेंट करिए। तो किन किन को लग रहा है 1, और किन को लग रहा है 2, और किन को लग रहा है 3, और किन को लग रहा है 4। तो जो कुल संख्या थी वह थी 3। जी हाँ, 3 जो है वह सही आंसर है। 42 में चलते हैं। 42 नंबर प्रश्न में हम लोग क्या कह रहा है देखते हैं। संविधान सभा का पहला सत्र कब प्रारंभ हुआ था? संविधान सभा का पहला सत्र कब प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन है अक्टूबर 1946, ऑप्शन है नवंबर 1946, ऑप्शन है 9 दिसंबर 1946 और चौथा ऑप्शन है 11 नवंबर 1946। पहला सत्र कब प्रारंभ हुआ था? जरा कमेंट करिए। क्या आपको इसका आंसर पता है? एक भी प्रश्न का आंसर आपको पता है तो कमेंट करिएगा कि सर मुझे फलना क्वेश्चन का आंसर पता है। तो संविधान सभा का जो पहला सत्र प्रारंभ हुआ था वह हुआ था 9 दिसंबर 1946 को, है ना। पहला सत्र जो प्रारंभ हुआ था वह कब हुआ था भैया? तो 9 दिसंबर 1946 को इसका पहला सत्र प्रारंभ हुआ था। ये चर्चा हमने कल भी आपसे किया था, है ना। 9 दिसंबर से 23 दिसंबर तक ये चला था पहला सत्र। तो ये चर्चा हमने आप लोगों को कल भी किया था। उम्मीद करते हैं शायद आपने ध्यान दिया हो या ना दिया हो, बट 9 दिसंबर से 23 दिसंबर तक ये चला था। अब देखते हैं 23वां सवाल, 43वां सवाल है ना, और आखिरी सवाल है आज का। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर, देखते हैं ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर सी है इसका, है ना, ऑप्शन नंबर सी।
43 और आज का आखिरी सवाल, संविधान सभा में कुल कितने सत्र हुए हैं? यह भी प्रश्न बिहार दरोगा में पूछ लिया गया है। मैं आपको पहले ही बताया कि आखिरी के जो 10-12 प्रश्न है ना, वो P1 category के हैं, हाई प्रायोरिटी वाले, यहां से प्रश्न मैक्सिमम बनेंगे। तो चलिए, संविधान सभा में कुल कितने सत्र हुए थे? 8, 9, 10 या 11? 8, 9, 10 या 11। अब आप कमेंट करिए, इसका आंसर मैं आपको नहीं बताऊंगा, बताऊंगा, परेशान मत होइए, मैं बिल्कुल बताऊंगा। तो जो कुल बैठक हुआ था, देखिए ऑप्शन 11 है, ऑप्शन 10 है, ऑप्शन 9 है, ऑप्शन 8 है, तो कुल 11 बैठक हुआ था, है ना, कुल 11 बैठक हुआ था संविधान सभा का। अब कुछ लोग इसको 26 जनवरी जो है, 26 जनवरी 1950 उसको भी जोड़ लेते हैं, है ना, लेकिन वो अंतरिम संसद के रूप में बैठक हुई थी, संविधान सभा की बैठक वो नहीं थी, वो अंतरिम संसद के रूप में वो बैठक हुई थी। तो कुल जो होगा वो ऑप्शन नंबर ए यानी कि 11 जो हो जाएगा वह सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों क्वेश्चन आप ने देखा, सब कुछ आपने सीखा, समझा। इसका पीडीएफ, चूंकि मैं पीडीएफ पहले वीडियो का नहीं दिया हूं, क्योंकि दोनों वीडियो मैं बोला था कि दोनों करा के पीडीएफ आपको दे दूंगा, तो इसका पीडीएफ अपने ही टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं, वहां से आप पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। नमस्कार।